नमस्कार है भाई। सभी भाइयों का, बहनों का और सभी साथियों का, मित्रों का एवं सभी दर्शकों का जो लोग भी सुन पा रहे हैं एवं देख पा रहे हैं मुझे इस वीडियो में दुनिया में किसी भी जगह से। दोस्तों आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं मैं इस वीडियो में। दोस्तों आप सभी को बता दूं, भारत देश में ssc द्वारा Govt. of India के स्टाफ सिलेक्शन कमीशन द्वारा एक रिक्रूटमेंट चल रहा है जो कि constable gd की वैकेंसियों पर चल रहा है। constable gd मतलब क्या हो जाता है, जनरल ड्यूटी constable, जो कि अलग-अलग विभाग में लिए जाते हैं। capf के सेवन अलग-अलग विभाग जो है, अलग-अलग फोर्सेज है, उसमें लिया जाता है और इसके लिए constable नाम की पोस्ट पे रिक्रूटमेंट होती है हर साल। अब 2024 वाले ईयर में, यानी 2024 वाले ईयर में जो constable gd की vacancy's है जो कि 26,000 से भी ज़्यादा आई है, उसके ऊपर फॉर्म स्टार्ट हो रखे हैं, यानी फॉर्म चल रहे हैं और फॉर्म की लास्ट डेट अभी आने वाली है, यानी कि 31 दिसंबर लास्ट डेट है फॉर्म की। जैसा कि आपको पहले ही क्लियर कर दिया था कि आप इस ईयर के लास्ट डे तक फॉर्म भर सकते हो इस constable gd के लिए, ठीक है। अभी ये लोग, जिन लोगों को जॉब चाहिए, रोज़गार चाहिए, जिन लोगों को जॉब नहीं मिल रही और वो अगर क्वालिफिकेशन रखते हैं constable gd के लिए, तो वो लोग फॉर्म भर सकते हैं, जिसकी डेट अब पहुंचने वाली है, एंड वाली आने वाली है। 2 से 3 दिन में फॉर्म अब क्लोज होने वाले हैं। जो लोग फॉर्म नहीं भर पाए हैं, अभी तक नहीं भरा है, या अभी तक gd के बारे में सोच रहे हैं कि अभी constable gd का notification आएगा, इसका बता दूं आपको 24 नवंबर, यानी कि आप देख लो आ, महीने से भी एक महीने से ज़्यादा टाइम हो गया इसके notification के आए हुए, और ssc के website पर ही आया था और आपके साथ सभी मित्रों के साथ सभी लोगों के साथ मैंने इसको डिस्कस किया था। आपको याद होगा 2023 के नवंबर मंथ में 24 तारीख में इस notification को ssc द्वारा, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन द्वारा दिया गया और वो मैंने आपके साथ डिस्कस करा था, जिसमें आपको Eligibility, क्वालिफिकेशन, सैलरी, क्या काम करना होगा, फॉर्म की फ़ीस, फॉर्म के डेट्स और सिलेक्शन प्रोसेस में एग्ज़ाम होगा तो उसका पैटर्न क्या है, सारी चीज़ें दोस्तों एक एक चीज़ आपको क्लियर करी गई थी। आपको बता दूं इस रिक्रूटमेंट में, और ssc द्वारा अगर देखें तो सबसे बड़ी रिक्रूटमेंट gd की ही आती है हर साल। उनमें से 2024 की gd तो आ चुकी है, बाकी रिक्रूटमेंट आने वाले समय में आते रहेंगे, जैसे सी जी ए, cgl है, सी एच एस एल है, mts है, स्टीनोग्राफर, बाकी सारे चीज, बाकी सारी जो भी चीज़ें हैं वो 2024 की अभी आनी बाकी है, वो समय समय से समय समय पर आएंगी। लेकिन अगर बात करें ssc द्वारा जो आपकी gd का notification था वो 24 नवंबर आ गया था और सारी डिटेल्स आपके साथ कवर हो गई थी। आपको फॉर्म भर के बता दिया गया है कि कैसे आपको gd के लिए apply करना है, आप वीडियो जाकर देख सकते हो। ये वीडियो स्पेशली इसलिए आया है कि एक notice दिया गया ssc द्वारा, जो कि आपको एक Remind दे रहे हैं, कह रहे हैं कि भाई अगर आपने इस डेट से पहले पहले फॉर्म भरना है भर दो, ये वेट मत करना कि फॉर्म एक्सटेंड होंगे, होगा अगर एक्सटेंड आपको बता देंगे, लेकिन अगर एक्सटेंड नहीं हुए तो ऐसे में आप लोगों के फॉर्म रह सकते हैं, इस वजह से आप लोग फॉर्म भर देना।
इसीलिए ये खासकर india वाले लोगों के लिए मैं ये वीडियो लेकर आया कि बताने के लिए कि भाई आप लोगों ने अगर फॉर्म नहीं भरे तो आप भर लो, क्योंकि आपके पास इकतीस दिसंबर लास्ट डेट है इस फॉर्म पे apply करने की, जो कि एक बड़ा रिक्रूटमेंट है। छब्बीस हज़ार लोगों को डायरेक्ट यहाँ से जॉब मिल जाएगी। उनको एग्ज़ाम देना है, क्वालिफाई करना है और इस तरीके से अगर वो कट ऑफ क्लियर कर देते हैं तो उन सबको डायरेक्ट यहाँ पर constable की जॉब मिल जाती है। capf के अलग अलग विभागों में पूरे देश में मिल सकती है। तो आप लोग फॉर्म भर देना, जो लोग भी एलिजिबल हो तो आप फॉर्म भर देना। जिन लोगों को Eligibility नहीं पता है तो आप एक बार Notification वीडियो चेक करें और उसके बाद आप लोग फॉर्म भरने जा सकते हो। इस वीडियो में मैं इस notice में ही बता रहा हूँ क्या कुछ बताया गया और ये भी बता देता हूँ, Notification भी थोड़ा बहुत दिखा देता हूँ आपको कि एक्चुअल हम बात किस चीज़ की कर रहे हैं। अगर बात करें ssc की तो ssc एक ऐसा कमीशन है जो कि एनआईए, सीबीआई और sub inspector Delhi police, mts constable और constable जनरल ड्यूटी में, और इसके अलावा स्टीनोग्राफर जूनियर जूनियर और आपका इसमें हिंदी ट्रांसलेटर और सीनियर हिंदी ट्रांसलेटर, इसके अलावा वो उसमें आपका A A O, A S O, J S O जैसे पोस्ट पर और इनकम टैक्स और बहुत सारे विभागों में अलग अलग पोस्टों पर, जैसे कि B S F, I T B P और cisf और बहुत सारे विभाग यहाँ पर हैं जिसके अंदर ssc द्वारा रिक्रूटमेंट का प्रोसेस कराया जाता है। बे, बेसिकली ssc अपने कोई कंपनी नहीं है, ssc कोई ऐसा नहीं है, कोई ऐसा विभाग नहीं है जो अपने वहाँ पर रिक्रूटमेंट करा रहा है। वो अलग अलग विभागों में गवर्नमेंट ऑफ india के अलग अलग विभाग बनाए गए हैं पूरे देश में, अलग अलग ऑफिस है, वहाँ पर रिक्रूटमेंट करवा के आपको भेजता है। वहाँ के लिए आपको एग्ज़ाम करवा देगा, आपके स्किल टेस्ट करा लेगा, आपकी काउंसलिंग, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, ये सारी चीज़ें सब ssc द्वारा करवा लिया जाता है। और फाइनली उसके बाद जब आपको जो जॉब होती है वो आपको जिस भी विभाग में मिल रही होती है मिल जाती है। ये एक प्रोसेस होता है ssc द्वारा ये कराया जाता है। और ssc जो है वो गठित करा गया है गवर्नमेंट ऑफ india द्वारा, यानी गवर्नमेंट ऑफ india ने ही इस कमीशन को बनाया है। एक तो एक तो मतलब इस कमीशन को बना दिया, इसका website भी बना दिया लोगों की सुविधा के लिए, और इस तरीके से लोग apply कर पा रहे हैं आज के समय पर। इस तरीके से गवर्नमेंट ऑफ india में सरकारी जॉबें आती हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब अगर आपको देखनी हो तो एक ssc है और दूसरा आपके यूपीएससी में भी जो आता है वो यूपीएससी अपने website पर देता है। तो सभी लोग अपने अपने अलग अलग जगह पर काम में बटे हुए हैं और अलग अलग तरीके से यहाँ पर अपने अपने रिक्रूटमेंट्स को समय समय पर दे रहे हैं। तो आपको सारी जानकारी क्लियर हो रही होगी। ssc का मेन website अभी आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हो। और रही बात जो इसमें notice का लिंक है और Notification भी मैं इस वीडियो के नीचे आपको प्रोवाइड करा दूंगा। तो सबसे पहले तो बता दूं, भारत के सभी लोग हरियाणा, झारखंड, मेघालय, मणिपुर, केरला, कर्नाटक, असम, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा, तेलंगाना, सभी लोगों के लिए वीडियो काफ़ी खास रहेगा क्योंकि all india लोग इस gd में फॉर्म भर सकते हैं। बहुत बेसिक सी क्वालिफिकेशन मांगी जाती है gd के लिए, इसीलिए लोगों के फॉर्म लाखों में यहाँ पर आते हैं। रिक्रूटमेंट के लिए कंपटीशन बहुत बढ़ जाता है gd में, लेकिन जितनी vacancy दी जाती है ऑलमोस्ट सारी ही बढ़ जाती है हर बार। और इतना देखा गया है कि वैकेंसियों में चेंज कभी ना कभी देखने को मिला ही है। इस बार की vacancy लोग कह रहे हैं कि कम आई है, जो मैं भी जानता हूँ कि vacancy कम है। हो सकता है इसको बढ़ाए ssc, अगर उनको भी विभाग में ऐसा लगेगा कि हाँ भाई वैकेंसियाँ खाली हैं तो वो लोग भर सकते हैं, ठीक है।
एक बार लोगों को Notification दिखा देते हैं भाई, 24 नवंबर में Notification आया था, आप देख लो, आपको पूरे 40 दिन का समय फॉर्म भरने के लिए दिया गया। 40 में से अगर आप अभी बात कर रहे हो तो आज आपके पास सिर्फ 4 डेज़ का समय रह गया, 4 दिन बस आपके पास बचे हैं। 4 दिन के बाद फॉर्म क्लोज है। और याद रखें ग्यारह बजे तक आप फॉर्म भरोगे, यानी कि आपके पास बारह बजे तक का भी समय नहीं है। ठीक है भाई, करेक्शन का भी समय इन्होंने दे दिया है कि फॉर्म में करेक्शन कब से कब होगा, एग्ज़ाम कब होगा, एग्ज़ाम फरवरी में होगा, प्रिपरेशन जल्द से जल्द चालू हो जाएगी, अगर आप बताओगे तभी चालू होगी, अदरवाइज उसको हम चालू नहीं कराएंगे। मैं बता दूं constable gd जो आपका चाहिए इनको, वो capf यानी सेंट्रल आर्म police फोर्सेज में चाहिए, ssf और राइफलमैन gd इन असम राइफल्स में चाहिए। ये अब अगर आप अपना नाम पहली बार सुन रहे हो कि C A F, C A P F और ssf होता क्या है, तो इसके बारे में डिटेल्ड Notification वाला वीडियो है, आप उसके उसको ज़रूर ज़रूर जाके गो थ्रू हो जाओ एक बार उसको, फिर आपके लिए अच्छा रहेगा। मैं एक बार आपको इस वीडियो में क्वालिफिकेशन ज़रूर दिखाना चाहूँगा जिससे कि लोग समझ लें। बाकी सारी डिटेल तो कॉमन ही है, मेन क्वालिफिकेशन मैटर करता है, आपको पता होना चाहिए कि इसका क्वालिफिकेशन क्या है। कंप्यूटर में एग्ज़ाम होता है भाई इसका, ठीक है। पे स्केल इसमें बाईस हज़ार सैलरी होता है शुरुआती तौर पर, और बाकी बेनिफिट मिलाते हुए तीस हज़ार प्लस जाता है। अगर बात करें कि आप अगर हर महीने अगर यहाँ से जो भी आपको गवर्नमेंट में जॉब के साथ मिल रहा है तो तीस हज़ार प्लस आप मान सकते हो, बाईस हज़ार आपका सैलरी होगा, बाकी बेनिफिट मिलाकर आठ हज़ार प्लस यानी तीस हज़ार प्लस आप इसमें मान लोगे। vacancy's आप देख लेना एक बार, bsf और cisf और किस किस में किस किस फोर्सेज में किस कितनी कितनी वैकेंसी है, महिला पुरुष सभी लोग अपनी अपनी वैकेंसियाँ देख लें। टोटल वैकेंसी छब्बीस हज़ार एक सौ छियालीस है, यानी कि रिक्रूटमेंट तो बड़ा है ही, लेकिन vacancy as compare to previous year and previous data, तो उनके कंपैरिजन में इस बार का रिक्रूटमेंट में vacancy's कम है। हमने इतना एक्सपेक्ट नहीं किया था, इससे काफ़ी ज़्यादा एक्सपेक्ट था, लेकिन वैकेंसियाँ काफ़ी कम आई। अब जो आई हैं वो आई हैं, इतनी तो भरेगा ही ssc द्वारा इस विभिन्न इन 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 विभागों में, इन इन फोर्सेज में। लेकिन अब फर्दर वैकेंसी डेफिनेटली इसमें मॉडिफाई होंगी, क्योंकि फाइनल vacancy's नहीं है ये। फाइनल vacancy's आपके जो फाइनल result होगा उसके बाद जो लोग सिलेक्ट हो जाएंगे तब उसके साथ ही आएगा। जैसे ही आपका ये चीज़ आती है कि फाइनल result क्या है, क्या कट ऑफ गए हैं, उसी के साथ उसी के कुछ दिन बाद ही ये आपकी एक फाइनल वैकेंसी का notice निकाल के बताएंगे कि भाई हमारी ये फाइनल वैकेंसी है। वो वैकेंसी अगर कम हो रही है, घट रही है या बढ़ रही है, जो भी वो देंगे उस दिन वही आपका फाइनल होगा। ठीक है, हाँ, जब भी आता है मैं आपको क्लियर करूँगा, इसका आपको टेंशन नहीं लेना है। भारत के सभी लोग फॉर्म भर सकते हैं इस पर, ये बात मैंने पहले भी बताई थी, आज फिर बता रहा हूँ। एज आप 18 से 23 वाले लोग फॉर्म भरेंगे। मैं इसमें एक्चुअल में आपको क्वालिफिकेशन बताना चाह रहा था, तो एक बार क्वालिफिकेशन आपको क्लियर कर देते हैं। जहाँ तक मुझे पता है इसमें 10th पास मांगा जा रहा था। देखिए यहाँ पर लिखा भी है आपका 10th पास चाहिए रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड से। आप C B S E, I C S E board से पास है, किसी इंस्टीट्यूट, किसी संस्था, किसी यूनिवर्सिटी, किसी कॉलेज, किसी स्कूल से, कहीं से भी अगर आपने पास कराया 10वीं और किसी भी बोर्ड से कर दिया है, सी बी एस ई से कराया है, आई सी एस ई से कराया है, महाराष्ट्र बोर्ड चेन और आपका तमिलनाडु बोर्ड और कर्नाटका केरला बोर्ड या फिर असम बोर्ड, उड़ीसा बोर्ड, या फिर आपने कोई भी, कोई से भी बोर्ड से पास करा है तो आप लोग Apply कर दोगे। सिर्फ दसवीं पास चाहिए, बहुत एक मिनिमम क्वालिफिकेशन यहाँ पर मांगी जा रही है और उसी हिसाब से भाई सैलरी है, जितनी क्वालिफिकेशन दे रहे हैं उसी हिसाब से सैलरी है, ठीक है। अगर ये ग्रेजुएट्स को लेते हैं तो सैलरी में भी थोड़ा अलग-अलग जो है इंक्रीमेंट आपको देखने को मिल जाता। तो सारी चीज़ें आप यहाँ देख रहे हो, एग्जाम का पैटर्न, सिलेबस, सारा कुछ इस Notification में आप यहाँ से देख सकते हो। फॉर्म की फीस हंड्रेड रुपीज़ है, ठीक है। ये एक, एक आपको रिमेंबर करा है भाई, Notification यहाँ पूरा डिस्कस नहीं हो रहा है क्योंकि ये डिस्कस हो चुका है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक जो notice आया कल के डेट का उसको एक बार डिस्कस कर देते हैं आपके पास। It is hereby reiterated that candidates of constable GD जो आप Apply कर रहे हो should submit their form must before आप इकतीस दिसंबर दो हज़ार तेईस, इकतीस दिसंबर दो हज़ार तेईस के दिन से या उससे पहले पहले ही फॉर्म भर दो and not wait to wait till the last date. आप आखिरी दिन का इंतजार मत करो, to avoid the possibility of disconnection. और ये क्यों कह रहे हैं कि आप लास्ट दिन का इंतज़ार मत करो, वेट मत करो, क्योंकि हो सकता है कि डिसकनेक्शन हो जाए, आपका नेटवर्क चला जाए, उस समय पे आपका इंटरनेट चला जाए, हो सकता है इलेक्ट्रिसिटी आपके वहाँ पर चली जाए, हो सकता है कि ये पॉसिबिलिटी हो जाए कि website एरर हो जाए, website हैंग हो जाए, website पर लोडिंग हो जाए, ओवरलोडिंग हो जाए, कुछ भी हो सकता है, क्योंकि सबसे बड़ा भी रिक्रूटमेंट SSC द्वारा यही रहता है हर साल का। और हो सकता है अगर ज़्यादा vacancy's हैं तो लोगों के फॉर्म ज़्यादा आते हैं, इस वजह से लोग कह रहे हैं कि आप फॉर्म पहले ही भर लो। इनएबिलिटी और फेलियर टू लॉगिन, हो सकता है कि आप लॉगिन ना कर पाओ, अपना रजिस्ट्रेशन आईडी और एक पासवर्ड जो आपने बनाया हो SSC के ओटीआर में उसको डालकर आप लॉगिन ना कर पाओ, तो इस वजह से कह रहे हैं। और ट्रैफिक, हैवी ट्रैफिक हो सकता है, सर्वर हो सकते हैं उन लास्ट डेट पर, क्योंकि अब देखो ना, आप किसी को सबको पता है, जैसे आपको पता है कि यही thirty first October thirty first December last दिन है इस फॉर्म पर Apply करने का, सेम ऐसे ही और लोगों को भी पता है। अब वो सभी लोग फॉर्म भरने जा रहे हैं उसी दिन कि यार आज लास्ट दिन है, कैसे भी करके फॉर्म भरना है हमें, नहीं तो हमारा फॉर्म एक्सेप्ट नहीं होगा और ये जॉब निकल जाएगी हमारे हाथों से। तो ऐसे में लोग सभी लोग जाएंगे फॉर्म भरने, ठीक है। और ऐसे में मान लीजिए उनका एक्सेप्ट हो रहा है, आपका एक्सेप्ट नहीं हो रहा है, या आपका फॉर्म लग जा रहा है और उनके पास सर्वर एरर आ रहा है, तो ऐसा आ सकता है क्योंकि यहाँ पर एक साथ काफ़ी लोग यहाँ पर इस दिन इस दिन फॉर्म भरने जाएंगे। देखिए कितना भी मना कर लो, लोग इस दिन फॉर्म भरने जाएंगे ही जाएंगे क्योंकि उनके पास ये लास्ट चांस होगा। लेकिन अगर आप इस चीज़ से बचना चाहो तो पहले ही फॉर्म भर दो। Candidate are further caution that no extension, ठीक है। ये बताया जा रहा है कि कैंडिडेट को पहले ही कि यहाँ पर कोई एक्सटेंशन नहीं होगा फॉर्म में। हालांकि SSC हर बार यही कहता है, एक से दो बार उन्होंने एक्सटेंशन करे हैं, वो भी लोगों की एक रिक्वेस्ट पर, लोगों लोगों के रिप्रेजेंटेशन के ऊपर, लोगों की एक विनती के ऊपर कि भाई हमारे फॉर्म बढ़ाओ क्योंकि आप एक बड़ा रिक्रूटमेंट कर रहे हो, तो उन्होंने भी इस चीज़ को बढ़ाया है, ठीक है। अब अगर होगा एक्सटेंशन, और डेफिनेटली मेरे को लग रहा है एक, एक से दो बार, एक बार तो होगा ही एक्सटेंशन, लेकिन अगर नहीं होता है तो आप ऐसे में कोई कुछ कर नहीं सकते हो, इसीलिए आपको ये डेट लास्ट याद रखनी है। आज सत्ताईस ऑफ दिसंबर है, अगर बात करें आपके पास फोर डेज़ है, आप तीस दिसंबर तक डेफिनेटली इसको सबमिट कर लो और प्रिंट उसका फॉर्म का एंड में ज़रूर लो, ठीक है। सिलेबस वगैरह सारी चीज़ें आप Notification वाले notice में भी देख लोगे और वीडियो में भी देख लोगे। जो लोग SSC से पहली बार फॉर्म भर रहे हैं उनको वहाँ पर एक ओटीआर करके एक रजिस्ट्रेशन करना होगा। ओटीआर रजिस्ट्रेशन जो है एक ही बार होता है, तो इसीलिए आपको जो constable GD form fillup कराया गया उसका ओटीआर रजिस्ट्रेशन जो था वो आपको मिलेगा सेकंड वीडियो में, जो कि आपका फेज़ इलेवन SSC रिक्रूटमेंट आया था उसका जो फॉर्म भरवाया गया था उसके अंदर आपको आ, देखने को मिल जाएगा कि आपने कैसे रजिस्ट्रेशन करना होगा, ठीक है। रजिस्ट्रेशन आप उसको देख के करो और फॉर्म जो है वो gd form fillup वाले वीडियो से कर लो। और बाकी कोई डाउट लगे तो वो Notification वाला वीडियो वहाँ से उठा लेना चैनल से, वहाँ से आपको मिल जाएगा। तो सारी जानकारी मुझे उम्मीद है सबको क्लियर हो गई होगी। और यही बहुत update था, ये बहुत बड़ा update है दोस्तों, क्योंकि इसमें कोई लास्ट चांस नहीं मिलता लोगों को, ठीक है भाई। उम्मीद है सबको सारी जानकारियाँ, सारी बातें सब कुछ समझ आई होंगी, एक एक पॉइंट समझ आया होगा। और फिर भी कोई इसमें ऐसा लगे पॉइंट नहीं समझ आता हो तो आप कमेंट में बताएं और इस जानकारी को देश विदेश और दुनिया भर में फैलाएं। भारत देश की एक एक गली मोहल्ले, एक एक दोस्तों तक, एक एक भाइयों तक, एक एक बहनों तक, एक एक मित्रों तक इस जानकारी को फैला दीजिए। स्पेशली हरियाणा, झारखंड, उड़ीसा, मेघालय, मणिपुर, जो भी आपकी जगहें हैं भारत देश में, वहाँ तक तो ज़रूर फैलाएं, क्योंकि आप all india फॉर्म भरोगे इसमें। ठीक है भाई, मिलते हैं आपसे नए टॉपिक में, तब तक के लिए आप सभी का, सभी दोस्तों का धन्यवाद।